सो हाय दोस्तों, तो मार्केट में कुछ दिनों पहले एक न्यूज़ आई थी कि जिसमें आप लोगों को बताया गया था कि KRAFTON से हमारा जो डाटा है वो लीक किया जा रहा है या फिर कहें ट्रांसफ़र किया जा रहा है चाइना की तरफ को। तो बहुत सारे चैनल्स ने एक्चुअली ये वीडियो बना के दिखा दी थी, तो आप लोग को उससे पता चल ही गया होगा कि ये न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही थी। तो आज यहाँ पर फ़िलहाल मैं आपको ले चलूँगा bgmi की ऑफिशियल साइट पर, वहाँ पर मैं आप लोग को दिखाऊँगा कि भाई वो लोग अब क्या कह रहे हैं। तो जब आप bgmi की ऑफिशियल साइट पर आ जाओगे तो यहाँ पर आप लोगों को नज़र आएगा statement on the recent concern on data transfer of BATTLEGROUNDS MOBILE INDIA। तो ये वाला पॉइंट यहाँ पर आएगा। तो इस पर जैसे ही आप इसकी ऑफिशियल साइट में जाके इस पर क्लिक करते हो तो एक पेज यहाँ पर दोबारा से ओपन होगा। इसके अंदर उन्होंने सब कुछ मेंशन यहाँ पर किया हुआ है। तो ओवरऑल यहाँ पर जो भी चीज़ें आप इसको आसानी से रीड कर सकते हो, आप इस साइट पर आके इस पर क्लिक करके सारी चीज़ यहाँ पर पढ़ सकते हो। मैं आपको यहाँ पर इसमें बता देना चाहता हूँ कि इस पर लिखा क्या है। एक्चुअली यहाँ पर आपका bgmi ने ये यहाँ पर बताया है कि यानी कि KRAFTON ने ये बताया है कि उन्होंने अर्ली एक्सेस यहाँ पर इसलिए प्रोवाइड करवाया है ताकि यहाँ पर उस पर जो भी ग्लिचेस और बग्स हैं वो यहाँ पर वो सॉल्व हो जाए। जो भी कंटेंट क्रिएटर है या फिर आप कहें बड़े-बड़े स्ट्रीमर्स हैं, वो सारे के सारे यहाँ पर अर्ली एक्सेस पर bgmi को प्ले करेंगे और उस पर जो भी यहाँ पर बग्स और ग्लिचेस होंगे उसकी अपडेट वहाँ पर KRAFTON को मिलते रहेगी और वो उन चीज़ों पर अपना जो वर्क है वो करते रहेंगे। और यहाँ पर जब आपका ऑफिशियली आपका bgmi launch हो जाएगा प्ले स्टोर पर, तो वहाँ पर जो बग्स और ग्लिचेस हैं वो सब के सब सॉल्व कर दिए जाएंगे। और जैसे कि, अ, जो under the law of government आपका जो bgmi है उसको बनाने का पूरी तरीके से काम यहाँ पर चल रहा है। तो ऑफिशियली जब ये लॉन्च हो जाएगा तो वहाँ पर भी, अ, KRAFTON जो है ऐसी कोई भी रिस्क नहीं चाहती है कि उस समय कोई क्लॉज वहाँ पर आए, तो इसीलिए अर्ली एक्सेस यहाँ पर आप लोगों को पहले प्रोवाइड कराया गया है। बाकी जो भी आपका आज का डाटा ट्रांसफ़र इशू चल रहा है, आपका जो भी यहाँ पर जो बोल रहे हैं कि हमारा जो डाटा है लीक किया जा रहा है, उस पर भी यहाँ पर बीजी, अ, जो KRAFTON है वो बिल्कुल फुल सिक्योर है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपका डाटा पूरी तरीके से सिक्योर रखा गया है। तो ये यहाँ पर इस स्टेटमेंट पर इन लोगों ने बताया गया है, आप इस स्टेटमेंट को पढ़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन पर मैं इसकी ऑफिशियल साइट का ये वाला लिंक दे दूंगा, तो आप लोग यहाँ पर से इसको पूरी तरीके से रीड कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी जो सेकंड न्यूज़ थी उस पर चलते हैं, जो इसमें दूसरी न्यूज़ आई है।
अगर आप थोड़ा सा नीचे की तरफ को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एक नोटिस आया हुआ है जिसमें आपको issue with downloading maps and match making. तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पर इशू आ रहा था कि उनके मैप्स डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, उनकी मैच मेकिंग में इशू आ रहा है, बहुत लोड कर रहा है। तो उसके लिए भी यहाँ पर इन्होंने अपडेट दे के रखी हुई है कि कैसे आप लोग इसको ठीक कर सकते हो। इसके लिए यहाँ पर KRAFTON ने एक पैच अपलोड किया है, बताया गया है, आप इसके थ्रू अपना जो ये इशू फेस कर रहे हो वो फिक्स कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोगों को सिंपली क्या करना है, इस पर वो आपको पूरे स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। तो मैं यहाँ पर आप लोग को दिखाता हूँ, नीचे की तरफ को देखो जिस तरीके से फ़ोटोज़ में नज़र आ रहा है, आपको राइट साइड कॉर्नर पर एरो की नज़र आएगी, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सबसे लास्ट में जाके जो आपका अकाउंट है उसको लॉग आउट कर लेना है। लॉग आउट करने के बाद जब बाहर आप आ जाओगे, उसके बाद आपको राइट साइड पर थर्ड नंबर पर रिपेयर नज़र आ रहा है, तो आपको रिपेयर पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप रिपेयर पर क्लिक करेंगे, अगला जो सेगमेंट नज़र आएगा आप लोगों को रूटीन रिपेयर, तो इस आइकन पर आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है। इसके अलावा बाकी किसी भी आइकन को यहाँ पर नहीं छेड़ना है। तो जैसे रूटीन रिपेयर पर क्लिक करेंगे, आपको उसके बाद ओके के बटन को प्रेस करना है और उसके बाद ये आपका रिपेयर हो जाएगा। देन आप फिर से अपने अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं अपने फेसबुक से। तो यहाँ पर सिंपल से स्टेप्स हैं, आपको लॉग आउट करके ये चीज़ें करनी है और दोबारा से जब आप रिपेयर कर चुके होंगे तो वापस से लॉगिन विद फेसबुक पर क्लिक करके अपने उसी bgmi अकाउंट पर फिर से लॉगिन करके आप लोग गेम को प्ले कर सकते हैं। और जो भी इशू आप लोग फेस कर रहे थे यहाँ पर मैप्स को डाउनलोड करने में या फिर आपका मैच मेकिंग पर, वो सारा का सारा यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो एक पैच फाइल यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड करा दी है, तो आप इसके थ्रू ये सारे प्रॉब्लम्स को हटा सकते हो। सो, आज की वीडियो पर फ़िलहाल इतना ही हमने अपडेट किया है आप लोगों को। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई भी क्वेरी आप लोग को bgmi से रिलेटेड है तो आप लोग कमेंट सेक्शन पर हमको बता सकते हैं। तो वहाँ पर जितने भी हम आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे वहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो मिलते हैं आप लोगों से अगली नेक्स्ट वीडियो पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाले कुछ भी bgmi की जो अपडेट्स रहेंगी वो मैं आप लोग के लिए लेके आ जाऊंगा। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।